अब खबरे विस्तार से किसी को यकीन नहीं हो रहा कि इरान के इशारे पर हिजबुला इतनी बड़ी जंग तैयारी कर रहा है हिजबुला का ऐसा वीडियो सामने आया है जिसने इस्रेल के होश उड़ा दिये है हिजबुला की मिसाइल सुरंग हमास की सुरंगों से चार गुना बड़ी और गहरी है जिसकी वज़़ा से इस्राइली सेना उन्हें तबाह नहीं कर पा रही है खबर ये है कि इरान के सुप्रीम लीडर खाम नहीं ने हिजबुला को इशारा कर दिया है कि जमीन के नीचे से इस्राइल पर हमले शुरू कर दो इस आदेश के बाद से हिजबुला लगता डेड़ घंटे कर उत्तरी इस्राइल पर हमले करता रहा कि अ कि अ कि आ कि खामनेई का आदेश हिजबुला ने खोली मिसाइल सुरंग अब युद के मैदान में इसरेल और कितने दिन ठिक पाएगा ये सवाल इसलिए खड़ा हो गया है क्योंकि अब हमास अपनी आकरी जंग भी सुरंग से लड़ रहा है हिजबुला ने घाजा युद के दस महीने बाद पहली बार अपनी मिसाइल सुरंग इसरेल के खिलाफ खोल दी है और इरान ने तो सुरंगों वाले बंकर से हजारों मिसाइले और रॉकेट इसरेल पर एक साथ दागने के लिए तयार कर दिये हैं पिछले एक हफ़ते में अचानक इसरेल बैक फुट पर नसर आने लगा है पीम नेतन्याहू और रक्षा मंत्री योग गैलन के बीड जंग की रणनीती को लेकर तीखी बहस हो चुकी है ये सारा जंगी माहौल साबित करता है कि इसरेल दीरे धीरे जंग के दलदल में धस्ता जा रहा है चाहे घाजा युद्ध हो चाहे हेजबॉला से युद्ध हो या फिर इरान से इसरेल की जंग हो अभी तक इसरेल, हमास, हेजबॉला और इरान पर भारी परता नजर आ रहा था लेकिन पिछले 7 से 10 दिन से देखा जा रहा है कि हेजबॉला और हमास की तरफ से इसरेल पर बेहद सटीक और घातक हमले किये गए हैं हैरानी की बात तो ये है कि इस बार इस्रेली कमांडर्स भी ये मानने को मजबूर हुए हैं कि हमास और हिजबुला मिसाइलों और रॉकेट से हमले कर रहे हैं इन खौफनाक हमलों के पीछे का एक ऐसा सच सामने आया है जिसने इस्रेल की वार टीम के होश फाक्ता कर दिये हैं पहली बार हिजबुला ने दिखाई मिसाइल सुरंग जरा हिजबुला के इस वीडियो को देखिए जहां एक विशाल सुरंग में हिजबुला के खदरनाक लड़ा के गातक हतियारों से लैस दिखाई दे रहे हैं वीडियो में हिजबुला के लड़ा के सुपर सोल्जर्स की तरह नजर आ रहे हैं हेजबुल्ला के सुरंगों के खास बात ये है कि ये लगभग दो मन्जिल उची है सुरंग में घातक मिसाइले, रोकेट भरे पड़े हैं बड़े बड़े ट्रकों पर सैक्डो मिसाइले लदी हुई है चौकाने वाले हेजबुल्ला के वीडियो में नई इमाद चार सुरंग दिखाई गई है अभी तक दुनिया हमास की सुरंगों के बारे में ही जानती थी लेकिन पहली बार हेजबुल्ला ने घातक हथियारों से लैस सुरंग दिखा कर इसरेल और उनके सहयोग्यों के होश उड़ा दिये है दावा किया जा रहा है कि एरान के सुप्रीम लीडर खामनेई के कहने पर ही हेजबुल्ला ने इसरेली सेना पर हमले देज कर दिये हैं हेजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला और सुप्रीम लीडर खामनेई के कहने पर हेजबुल्ला ने पहली बार सुरंग मिसाईलें इसरेल पर हमला करने के लिए खुल दी है अब आशासी बाद मा तल्लाँना है बयोजा आला बैतो बयोजा बदील और भीखदम वाटो भीजा आला बैतो वहाकज़ा वमाजालिक आमलीन इसरेली बाद मा इसरेल जाना है जमीन के नीचे से हमला जमीन के उपर इसरेल तबा 30 जुलाई को हिजबुला के नंबर दो टॉप कमांडर फुआज शुकर को इसरेल ने बेरूत में जबरदस्थ हवाई हमले में मार डाला 31 जुलाई को हमास चीफ आनिया को इरान की राजधानी तेहरान में इसरेली एजिंटों ने धमाका करके मार दिया इन दो हत्याओं के लगभग 20 दिन के अंदर इरान और हिजबुला ने इसरेल का सर्वनाश करने के लिए ऐसी रणनीती बनाई है कि इसरेल के टॉप कमांडर फी चक्रा गए है इरान के सुप्रीम लीडर खामनेई और हिजबुला चीफ हसन नसरला इसरेल को उसी के अंदाज में मनोवैग्यानिक युद्ध में फजा रहे है ज़रा देखिए हिजबुला किस तरह से हमले इसरेल पर लगातार आट दिन से कर रहा है जरा इस एनिमेशन को देखिए हिजबुला इस वक्त उतरी इसरेल पर जबरदस्थ हमले कर रहा है पहाडी इलाकों में मौझूद इसरेली सेना के कमांड सेंटर और सैन्ने ठिकानों पर हिजबुला ने कत्यूशा और पोरकान मिसाइलों से हमले शुरू किये हैं खुद इसरेली सेना ने माना है कि हिजबुला सीरियल मिसाइल अटेक करने में जुटा है दावा किया गया है कि हिजबुला ने उत्तरी इसरेल में सैन्ने ठिकानों पर लगातार 90 मिनट तक मिसाइले और रॉकेट से हमले किये हैं जिसकी वज़े से इसरेली सेना को भारी नुकसान पहुंचाने का दावा किया गया है। दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि हजबुल्ला ऐसे रैपिड मिसाइल अटैक से इसरेल की एर डिफेंस कोड बी कोड करने में जुटा है। Israeelी ओिषाल पे लजारी कि लवनने, थे सालिए स इसरेली लचाहाने कि लवनने के लङ बीज़ काने था करना में ऐाक यप्जैन को शणायत बीज़ारी के लवनना इसरेली मी अला करना मेंनन मेंने कोड्यास, ज coachingर क दो का पुबुल्लारी करेंसा इसरे लारे गलारी लबनन खौफ में इसरेल तीन सो दिन से ज्यादा की जंग में हमास, हिजबुला और इरान को इसरेल ने बायानक चोट पहुचाई है लेकिन 300 दिन की जंग में हमास, हिजबुला और इरान को समझ में आ गया है कि इसरेल को उसी जमीन पर उसके वार प्लैन के जरिये हराया जा सकता है इन तीन तस्वीरों से पूरा प्लैन समझ लीजे हमास के पास इतनी जादा सुरंगे थी जो 300 किलोमेटर दूरी तै कर सकती है इसरेल ने लगभग 90 फीजदी हमास सुरंगे तबाह कर दी है लेकिन अभी भी हमास 10 फीजदी सुरंगों के जरिये इसरेल पर गातक हमले कर रहा है ठीक उसी तरज पर हिजबुला ने अपनी मिसाइल सुरंगों को इसरेल पर हमला करने के लिए खोल दिया है जबकि इरान ने अपने बंकर में रखी हजारों मिसाइलों को एक साथ इसरेल पर हमला करने के लिए तयार कर दिया है अब आप अनुवान लगाएए कि अगर हमास, हिजबुला और इरान मिलकर सुरंगों और बंकरों से एक साथ मिसाइल और रॉकेट से इसरेली सेने छेकानों और शेहरों पर हमले कर दें तो इसरेल इतने भीशन हमले को कैसे रोप पाएगा बेशक इसरेली सेना के टॉप कमांडर दाबा करें कि वो हमास, हिजबुला और इरान के हमलों से नपट लेंगे लेकिन जिस तरह की तैयारी हिजबुला ने की है वो हैरान करने वाली है हिजबुला ने ये वीडियो ऐसे समय में जारी किया है जब उसने अपने टॉप कमांडर की मौत का बदला लेने के लिए इसरेल के खिलाब जवाबी कार्यवाई करने का ऐलान किया है इरान समर्थित लेबनान के चरमपंथी समू हिजबुला ने शुक्रवार यानी 16 अगस्त को ये वीडियो जारी किया है हिजबुला के दरब से जारी किये गए वीडियो क्लिप में विशाल सोरंगे दिखाई गई हैं ये इतनी बड़ी हैं कि इनके अंदर ट्रक का असानी से गुजर सकते हैं सोरंगे कंप्यूटर और बिजली से लैस हैं इनमें मिसाइल से लड़े ट्रकों को एक के बाद एक चलते हुए देखा जा सकता है हिजबुल्ला ने जो वीडियो जारी किया है उसकी शुरुआत एक बड़ी सोरंग से होती है जिसमें बाइक सवार हिजबुल्ला लड़ा के आते हैं इसके बाद वीडियो आगे बढ़ता है जिसमें बाइक सवार आगे चलते हैं और उनके पीछे मिसाइल लाउंचर से लास्ट ट्रक बढ़ते हैं, पूरी सुरंग में लाइटें लगी हुई हैं, एक के बाद एक ट्रक गुजरते हैं, इस दोरान मुख्य सुरंग से जुड़ी कई दूसरी सुरंगे दिखाई देती हैं, ट्रक एक जगह रुकता है, वो ज जमीन के ओपर खुलती है, यहां लॉंचर तयार होकर जमीन के बाहर की ओर निकलते हैं, हिजबुल्ला के इस सुरंग वीडियो को देखिए, जिसमें सैकडों घातक मिसाइलें, रॉकेट और लड़ाके मौजूद हैं, वीडियो में सुरंगों का नेटवर्क और जमीन के अ लड़